जिए आस्था चनल पर कता सुन रहे है। जितनी फेस्वूक पर यूट्व पर सुन रहे हो हो साउधानी से सुनना। मंदिर में अगर दिया लगाने जा रहे हो बाती लगाई है आपने मंदिर के कुछ देर बेठी है। कुछ देर इस्मर्ण करें। हमारे ह्यान तो यहां तक कहा गया है कि किसी मुर्दे को अगर जलाया भी जाता है तो कपाल करियां तक रुकना पढ़ता है कि थोड़ा रुकिये कोई पीछे से आकर कुछ करना जा no दीप जलाएं थोड़ी दे रुकिये और दीप का भी नियाम है मारा दीप का भी नियाम दीए में जो फूल बत्ती लगती है गोल बत्ती लगती है गोल वाली ये बत्ती हमेशा कोई विश्णु बगवान की पूजन कर रहे हो शिवजी की पूजन कर रहे हो कोई अन्य देवता का अगर अगर अप इस्मरन कर रहे हो तो गोलबत्ती लगाई जाती है बगवान के मंदिर में पूजन कर रहे हो तो गोलबत्ती लगाई लंबी बत्ती लंबी वाली जो बत्ती होती है लच्मी की पूजन में देवी पूजन में जितनी भी माताओं की आप पूजन करोगे जितनी भी देवियों का आप इस्मरन करोगे उसमें लंबी बत्ती का प्रमान पित्रों की पूजन में लंबी बत्ती का प्रमान है पित्रों को कभी गोल बत्ती नहीं लगती करते हैं कि परिंडे के पास मटके के पास में पानी के श्त्रोत के पास में जहां जल भरते हैं हंडा रखते हैं तंकी रखते हैं वहां पर मटके के पास बत्ती लगाओ दिया लगाओ पितर संत रहेंगे तो पित्रों को संत करो मना नहीं है पर दिया लगाने का निया में कि प अटके के पास परिंडे के पास या अमावस्या के दिन पित्रों के लिए अगर दीप लगा रही हो तो गोल बत्ति अगर लगाओगी तो कारे कभी सफल नहीं होगा धन आएगा जाएगा ठिकेगा नहीं इसलिए पित्रों के लिए अगर दिया लगाना है उर्वजों के लिए दिया लगाना है पित्रों के लिए अगर दीप लगाना है तो लंबी बत्ती लगाईए लंबी बत्ती मारत लंबी बत्ती का प्रमान हमरे यह सास्ति करता गोल बत्ती का प्रमान और सुन्दर चरित्र कहा यदी आपके जीवन में बहुत जादा लच्छमी से तकलीप है कश्ट बहुत जादा है या इसलिए सायत कहा जाता है कि भगवान को सर्वस्रेष्ट कौन सा चंदन अच्छा लगता है आपको पहले भी कथा में का आगरा की कथा अगर किसने सुनी होगी तो उसमें बर्णन किया भगवान को सर्वस्रेष्ट चंदन कौन सा भगवान को सर्वस्रेष्ट चंदन कौन सा प्रिय है वो कौन सा चंदन है जो भगवान विश्णू को लगाएं राम को लगाएं कृष्ण को लगाएं वो कौन सा चंदन है जो श्री हरी को लगाया जाए तो जीते जी भगवान विश्णू एक बार गले लगाते हैं उसको करते हरी चंदन कौन सा चंदन है हरी चंदन हरी चंदन बजार में नहीं मिलेगा हरी चंदन आपको बनना पड़ेगा काईसे बनना है तुलसी जब सूख जाए उसकी जड़ को निकाल लिया जाए वो जड़ को पानी में धो लिया जाए धोने के बाद उसको सिलवटे पर पथर पर घिसा जाए और घिस कर उसमें थोड़ा सा कुंकू रोली डाल कर तैयार करकर जो भगवान विश्नु के मस्तथ पर कृष्ण राम के मस्तथ पर लगा देते हैं और उसकी एक बिंदी अपने हिर्दय पर लगा लेते हैं जीते जी भगवान एक बार इसको गले लगाते ही है हरी चंदन जैसे शिवा माहपुरान में रुद्र चंदन का भाव है शिवा माहा पुरान में रुद्र चंदन का परमान दिया जाता है अगर आपने लिंग पुरान परणiture बढ़ियो ओ तो उसका तो कुमार एक खंड पडियेगा जिसमें रुद्रचंदन का प्रमाने रुद्रचंदन कैसा रुद्रचंदन का प्रमाने कैसा तो महराज कहा चंदन घिसकर पीला चंदन घिसकर उस चंदन को तीन मुखी रुद्राक्षे पर लपेट लिया जाता तीन मुखी रुद्राक्ष और उस चंदन को आप शिवरात्री के दिन और कोई से भी महिने की शिवरात्री किसी भी महिने की हो सब फल्डाई होती है अगर आप पंचांग में देखेंगे तो शिवरात्री लिखी हुए आती है हर महिने शिवरात्री पढ़ती है किसी भी महिने की शिवरात्री पर रुद उत्र चंदन अर्थात जो चंदन का आपने तीन मुखी रुद्राक्ष में लेपन करा है उसका गोला बनाया है वो चंदन अच्छा मोटा मोटा कर लेना अच्छा बढ़िया ऐसा नहीं थोड़ा बहुती लगा पूरा रुद्राक्ष दिखना नहीं चीए पूरा लपेट कर उसको शंकर के शिवलिंग पर लिजा कर रख दीजिए और फिर धीरे धीरे शंकर भगवान कर जल अभिशेक करना प्रारम कर दीजिए वो चंदन पूरा धीरे-धीरे शंकर के शिवलिंग पर डलना चाहिए शंकर के मूल मंत्र श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाब करिए यह कहलाता है रुद्धर चंधन इस चंधन के अभिशेक से महराज जो काम नहीं होता आप करकर उस कारे को प्राप्त कर सकते हो सिढ़ कर सथ पॉत्र चंदी हरी चन्दन्ह रुत्र चंदन्हें यह पुत्रियां नहीं चल रही जो कहीं मत जाओ, मेरे शिव की शरण में जाकर, एक बार शिव महा पुरान को पूरी सुनो, शास्त्र के हटकर कुछ नहीं बोलेंगे, जो शास्त्र संबत है, इसकंद पुरान में, विश्णु पुरान में, नरवदा पुरान में, लिंग पुरान में, शिव महा पुरान में भविष्व पुराण में जितनी जितनी बातें लिखी होती है उसको छाट-छाट कर लेकर आते हैं आपको बता देते हैं कि आप ये कर लो उससे फायदा मिल जाएगा कोई जोतीशी नहीं कोई कुछ नहीं बसके बल भजन करो शंकर का अनुमोधन करो और विश्वास रखो शंकर पर तो किसी को एक रुपिया देने की जरुत नहीं पड़ेगी भजन करो विश्वास शंकर पर रखना जनम मरन और परन वो देगा सुक वो देगा सम्रद्धी वो कर विराजमान होते हों जिसके घर में स्वयम अखंड last slippe के देने वाली पारवती हो जिसके घर में लच्छमी देने वाली लच्छमी पेल-पत्र के पेड़ के नीचे जाड़ू लगाती हो, जो स्वयम सरसती को स्वरप्रदान करता है, वो शंकर है, जब सब कुछ उसके पास में है, कुबेर का खजाना वो चोर को दे देता है, जब सर्वस्वता उसके पास है, तो आप इदो डोलते क्यों हो, क्यों डोलो, उस पर विश्वा रखो, वो शंबहो, वो शंकर, वो तरकाल दरशी, वो केलाशी, वो अभिन आशी, सुख देगा, आनन देगा, पाने का तरीका केवल उसको रिजहाओ, जो मंदिर आप से दूर हो जिस मंदिर में कोई नहीं जाता है जिस मंदिर में कोई दिया तक नहीं लगाता है उस मंदिर में तुम जा और उस मंदिर में एक दिन जाकर प्रकाश करकर आना एक बार दिया जला कर आना मंदिर की सफाई कर आना संकर जी पे जल चड़ा कर, उनको इसनान करा कर, कोई पत्ती पेड़ पोधे की पास में हो तोड़ के चड़ाया ना, दो चार बार करकर देखना कितना सांती, कितना धीरच, कितना अनन्द, कितनी सम्रधी, कितनी लच्मी मिलती है, तुम करोगे तुमारा पेड़ भराएगा, हम करेंगे हमारा पिट भराएगा स्वयम करिए ब्रह्म लोग के देउता ब्रह्मा है बेकुंट के देउता भगवान विश्णु है और मर्तिव लोग का अगर कोई देव है तो वो महा देव है केवल शंकर केवल शिव मर्तिव लोग का दे अब एक विचार करो तुमारे घर में अगर थोड़ी सी तकलीफ आई तो सबसे पहले अमेरिका में लड़का रेरा वो आएगा क्या उना में बच्चे रेरा है वो आएंगे क्या इन दोर में बेटी रेरा है वो आएगी क्या हो जयान में कोई दे रहा है वो आएगा क्या सबसे पहले वो आएगा जो तुमारे घर के पास होगा या घर के करीब में होगा बिलकुल लगा हुआ होगा या घन में होगा अब आप कहा रहते हो जितने लोग कथा सुन रहे हैं सही बताना कहा रहते हो परत्वी पर मरत्यू लोक में रहते हो और कुकार किसको रहे हो ब्रह्म लोक में पुकार किसको रहे हो वेकुंठ लोक में पुकार किसको रहे हो इंद्र लोक में और जो घर के घर में रह रहा है ज कई लोगों किया दाते हैं पडोसन को तो खुब चाय पिलाएंगे पडोसन की काकी के तो श्री शिवाय नमस्तु भ्यम दर्शे को हर हर महादेव हमारे यूट्यू चैनल में आपका स्वागत है मैं पुझजी गुरू जी की कतह सुनकर समझकर समझाने की कोशिश कर रहे ह। अगर आपके सामने कोई भिकट परिस्थिती है और धोर निरनै में से एक निरनै आपको लेना है और वहीं अस्थान पर अपना निर्ने, दो निर्ने में से एक निर्ने ले लिजिएगा, आपका निर्ने जो लेंगे वह सफल होगा, इतना परवल है एक बिल पत्रे की हर हर महादेग।